हेलो दोस्तों, न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। तो आइए हम आपको एक ओढ़ुल पौधे के बारे में कुछ बताने जा रही हूँ। तो आप ये देखिए, हमारे ओढ़ुल का पेड़ है, लेकिन ये अलग तरह का ओढ़ुल है। इसकी कटिंग लगती हैं, ये बिल्कुल मिर्ची की तरह खिलते हैं। इसका नाम है मिर्ची ओढ़ुल। ये बिल्कुल खिलते नहीं हैं दोस्तों, क्योंकि इनका जो भी ये देख रहे हैं आप, इनका कलियाँ एकदम मिर्च की तरह रेड रेड एकदम रहती है और ये पत्ते की आकार में आकर खिलते नहीं हैं, क्योंकि इनका नाम ही है मिर्ची ओढ़ुल। तो ये हमारी मिर्ची ओढ़ुल है। तो मैं आपको इसको कटिंग लगाने के बारे में आपको कुछ जानकारी देने जा रही हूँ। तो आप मेरी वीडियो पर यदि नए हो तो मेरी वीडियो को आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। और देखिए, ये हमारे मिर्ची फूल है, ये आप देख सकते हो अच्छी तरह से मेरी वीडियो को देखिए और तभी आप समझ पाओगे इसका कटिंग किस तरह से लगाया जाता है, क्योंकि इसको लगाने से एक अलग तरीका है। और ये बिल्कुल हर पौधे में ये ओढ़ुल का फूल तो कभी-कभी पेड़ों में 10 से 20 फूल नज़र आते हैं, लेकिन ये पौधे सैकड़ों की के मात्रे में ये फूल देने वाला पौधा है। ये बिल्कुल मिर्च की तरह एकदम खिलते हैं। और इनके पौधे देखिए, इसमें कई कलियां लगी हुई हैं, इसमें बहुत सारे गुच्छे गुच्छे कलियां लगी आई है। देखिए आप देख सकते हो दोस्तों, आप देखिए अच्छी तरह से देखिए मेरी वीडियो को, और इससे आपको बहुत सारे फायदे भी मिलेंगे ये फ्लावर लगाने से। ये तो अभी हम ठंड के मौसम में ही लगा ले रही हूँ, क्योंकि इसको कटिंग करके मैंने एक पौधा लाई हूँ दोस्तों। और देखिए मैं आपको काट कर, जो मैं डिश का तार कटिंग करने का कैंची होती है, उस कैंची से मैंने काट कर आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि इसको देखिए इस तरह से मैंने काट ली है और ऊपर से भी मैंने इसका कलियाँ भी अलग काट कर हिस्सों में कर ली है। और इसको मैं आपको लगा कर दिखाती हूँ अपने गमले में, अपने ड्रम के ऊपर। मैं 2-3 टुकड़ों में इसको काट कर लगाती हूँ और ये पौधे बहुत ही जल्दी और बहुत ही अच्छे तरह तरह से लग जाएगी। और ये फ्लावर कम से कम 10 से 15 दिन में ये फ्लावर निकलने लगेगी। ये देखिए मैं दूसरी कटिंग भी आपको दिखा रही हूँ, तो अच्छे तरह से देखिए उड़हुल का फूल का कटिंग आप घर पे अवश्य लगाएं। ये देखिए मैंने इस गमले में आपको दिखा रही हूँ लगाकर। ये मैं इसमें कुछ भी आपको नहीं करना है, ये मेरी मिट्टी और खाद दोनों मिक्स ऑलरेडी तैयार है। तो इस गमले में मैं आपको लगा कर दिखा रही हूँ। देखिए इसको सिर्फ खोस देना है, इसको खोसने से आपका पौधा बहुत ही जल्दी और ग्रोथ करने लगेगी। और इसमें आप कम से कम एक सप्ताह हो जाएंगे तो आप थोड़ा सा खाद डालें, और मैं दूसरे पौधे भी देखिए, ये ड्रम है, मैंने आपको ड्रम के बारे में बताया था, तो इस ड्रम में आपको लगा रही हूँ। दूसरा कटिंग मैं इसमें भी लगा दे रही हूँ। आपको हर कटिंग अलग अलग हिस्सों में लगाना है और अलग अलग हिस्सों में लगाने के बाद ये पौधे में थोड़ा पानी डाल दें, क्योंकि हर पौधा लगाने समय आप ज़रूर थोड़ा पानी डालें। पानी डालने से क्या होता है, उनके जड़ तक नमी पहुंचती है और ये पौधे लगने में बहुत ही आसान हो जाती है और इससे कई कलियाँ आने लगती है और फूल खिलने लगती है। इस तरह से मैंने आपको दो तीन कलियाँ लगाकर दिखाई है हर गमले में। आप भी लगाओ दोस्तों, एक पौधा से आप अनेक पौधा अपने घरों के ऊपर, छत के ऊपर, गमलों में ऑलरेडी तैयार कर सकते हो दोस्तों। ये हमारे मिर्ची का, ओढ़ुल का मिर्ची का पौधा है, तो मैंने इसको मिर्ची ही पौधा बोलती हूँ। मिर्ची का पौधा तो अलग होती है, लेकिन ये फ्लावर अलग ही ढंग से एकदम खिलता है और ये फूल एकदम मिर्च की तरह खिलते हैं। और मेरी वीडियो पर लाइक शेयर कर देना दोस्तों।